हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के ITI first year CBT exam के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि सभी ट्रेड के लिए कॉमन है और ये Bharat Skill Nimi Pattern पे आधारित है। पूरी तरह से जो क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में सिर्फ उसी को इसमें इंक्लूड किया गया है। यदि आपका भी CBT exam first year का अभी नहीं हुआ है तो ये वीडियो देखिएगा। ये वीडियो ऐसा प्रोवाइड किया जा रहा है, यदि आपने ITI में एडमिशन लिया है और आपने कभी भी class नहीं किया है तो आप इस वीडियो को देखने के बाद, पूरी सीरीज को देखने के बाद आपको ये नहीं रहेगा कि वर्कशॉप कैलकुलेशन आपने नहीं पढ़ा है, क्योंकि इसको ऐसे डिजाइन किया गया है कि यदि आपने class भी नहीं किया होगा और बस आपने वीडियो देख लिया तो आप CBT exam देखने जाएंगे तो hundred percent सारे क्वेश्चन करके आएंगे। और यहाँ पे ऐसे आप लोगों को समझाया जाएगा जैसे कि आप लोगों को class में नहीं समझाया जाता है, उससे भी बेस्ट तरीके से इस वीडियो में आप लोगों को समझाया जाएगा। तो वीडियो को अंत तक बने रहिएगा। चलिए आज की सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं और आपका CBT exam के लिए तैयारी करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया है, पहला क्वेश्चन है what is the product of zero point zero zero three into zero point five. यहाँ पे देखिए zero point zero zero three into zero point five का गुणनफल क्या होगा। यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी दोनों में जो भी मीडियम से आप होंगे सबके लिए अच्छा होगा। अब देखिए तीन में पहले पाँच से मल्टीप्लाई करिए, कितना हो जाएगा, पंद्रह होगा। अब दशमलव कितने अंक के बाद लगाएंगे, तो इधर से तीन अंक और इसमें एक अंक, चार अंक के बाद दशमलव लगाएंगे, यानी कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो जीरो एक पाँच। कौन से ऑप्शन में, बी ऑप्शन में करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए गाइज, आप लोग बस जितने भी सीरीज है ना सबका playlist में बना दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग क्या करेंगे पीडीएफ को भी डाउनलोड कर लीजिएगा और सारा आप वीडियो serial wise देख लीजिएगा। आपका फ़र्स्ट ईयर के एग्जाम इससे बाहर नहीं आने वाला है। देखिए दूसरा यहाँ पे जो क्वेश्चन है दिया है सिंप्लीफाई, यानी कि सरल कीजिए। सरल में क्या करना है, तीन बटा चार प्लस दो बटा पाँच माइनस पाँच बटा में बीस दिया हुआ है, तो इसको आपको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आप क्या कर दीजिए, सबका एलसीएम ले लीजिए। हर का एलसीएम ले लेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए तो हर का जब एलसीएम लेंगे तो ये बीस हो जाएगा। अब चार से ये कितनी बार जाएगा बीस, पाँच बार में, तो पाँच तीन पंद्रह, प्लस पाँच से कितनी बार जाएगा बीस, चार बार में, तो चार दूनी आठ, माइनस से तो माइनस, बीस से बीस कितनी बार जाएगा, एक बार में, तो पाँच। अब दोनों को जोड़ लीजिए, पंद्रह आठ तेईस, तेईस में से पाँच घटा दीजिए, कितना हो जाएगा, तेईस में से पाँच जाएगा अट्ठारह बटा में बीस। अब देखिए अठारह बीस, अठारह बटा में बीस कहीं भी नहीं है। अब ये दोनों ऊपर नीचे दो से कट रहा है, दो नवा अठारह और दो दैया बीस, यानी कि नौ बटा नौ बटा दस आपका आंसर होगा। कौन से ऑप्शन में, बी ऑप्शन में करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, तीसरा नंबर दिया है डिवाइड यानी कि भाग दीजिए, दिया है बीस बटा में इकतीस भागे पंद्रह बटा में बासठ। अब इसको कैसे करेंगे, तो देखिए बीस बटा में इकतीस दिया है, इसको रहने दीजिए। जब आपका भाग में दिया रहता है तो इसको कन्वर्ट कर लेते हैं किसमें, गुणा में कन्वर्ट कर लेते हैं और अंश को हर और हर को अंश बना देते हैं। अब दोनों कट जाएगा, देखिए इकतीस दूनी बासठ दो बार में गया, इसको पाँच से कटा दीजिए, पाँच चौके बीस, पाँच तीन पंद्रह। अब चार में दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो चार दूनी आठ बटा में तीन, आठ बटा तीन आ गया। अब आठ बटा तीन ऑप्शन में है नहीं, तो देखिए आठ बटा तीन को हम लोग भाग देंगे तीन से आठ में, तो क्या हो जाएगा, कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा, तीन दूना छः, दो शेषफल। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, दो सही दो बटा में तीन, यानी तीन दून छः दो आठ बटा तीन आ जाएगा। अब ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ऑप्शन में डी ऑप्शन सही होगा। देखिए दो सही दो बटा तीन, तीन दून छः दो आठ बटा तीन। अगला क्वेश्चन आपका आता है कन्वर्ट डेसिमल, यानी कि देखिए दशमलव में दिया रहेगा तो आपको दशमलव में ये दिया हुआ है तो इसको भिन्न में बदलना है, तो कुछ भी नहीं करना है, आपको सिंपली क्या करना होगा, जो देख दशमलव के बाद यदि आप दाएं की तरफ जाते हैं यानी कि राइट हैंड की तरफ जाते हैं, यानी कि ये दशमलव है, दशमलव के दाहिने साइड में तो दसवां, सौवां, हजारवां, दस हजारवां, लाख, दस लाख ऐसे गिनते हैं ना। तो अब देखिए ये कितने बार गया है, तो दसवां, सौवां, हजारवां, दस हजार, लाख, दस लाख, ठीक है। यानी कि हम इसको दशमलव में बदलने के लिए क्या करेंगे, छः पाँच नौ बटा में कितने अंक तक गया था, दस लाख तक ना, तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, यानी कि तीन तीन छः जीरो, किसमें छः जीरो है, ये ऑप्शन में एक हज़ार है, दस हज़ार, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा, छः सौ उनसठ बटा में दस लाख। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ऐसे ही करेंगे, कभी कभी आ जाएगा आपको ये दे देगा, आपको भिन्न में दे देगा तो दशमलव में कन्वर्ट करना रहेगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ से असली आप लोगों को समझ समझ में आएगा ना अब, क्योंकि आपका जो भी क्वेश्चन आएगा मैं फैक्ट के साथ बताता चलूँगा और आप लोगों को क्लियर करवाते चलूँगा, क्योंकि आपने, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपने ITI में क्लासें नहीं किया है और आप ऑनलाइन क्लास कर रहे हैं, तो मैं बेस्ट तरीके से आप लोगों का दूँ। ये पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करूँगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, या SUCCESS CAREER dot co dot in से विजिट करके भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। दिया है what is the improper fraction for the given mixed fraction, दिए गए मिश्रित भिन्न में से अनुचित भिन्न कौन सा है। तो अब देखिए यहाँ पे हम तरह तरह के भिन्न पढ़ेंगे, जैसे उचित भिन्न क्या होता है, अनुचित भिन्न क्या होता है, व्युत्क्रम भिन्न क्या होता है और मिश्रित भिन्न क्या होता है, ये सभी जानेंगे। सबसे पहले देख लीजिए, इस क्वेश्चन को करने से पहले आप लोगों को सारी चीज़ें मैं बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले आप उचित भिन्न देखिए, उचित भिन्न क्या होता है, यदि किसी भिन्न का अंश हर से कम हो तो उसे उचित भिन्न कहते हैं। अब अंश और हर क्या होता है, तो जो भिन्न में हम कोई भी संख्या लिखे हैं, मान लीजिए कि सात बटा अट्ठाईस ही लिखा है, तो ऊपर वाला जो संख्या होता है उसे अंश कहते हैं और नीचे वाली जो संख्या होती है उसे हर कहते हैं। तो उचित भिन्न किसे कहते हैं कहेंगे, तो जब भिन्न का अंश यानी कि ऊपर वाला हर से कम हो, हर से कम हो यानी कि नीचे वाले से कम हो तो उसे उचित भिन्न कहते हैं। अनुचित भिन्न किसे कहेंगे, तो देखिए किसी भिन्न का अंश हर से बड़ा हो, हर क्या है, नीचे वाले को हर कहते हैं और ऊपर वाले को अंश कहते हैं। देखिए जब अंश छोटा होगा और हर बड़ा होगा तो वो क्या होगा, उचित भिन्न होगा। और जब अंश बड़ा होगा, अंश बड़ा होगा और हर छोटा होगा तो अनुचित भिन्न होगा। कैसे समझ लीजिए। देखिए एक बटा दो, एक, एक क्या है, दो से छोटा है यानी हर से छोटा है एक, तो ये क्या हो जाएगा, उचित भिन्न हो जाएगा। अनुचित भिन्न जैसे चार बटा में तीन दिया है तो चार बटा में तीन दिया है तो तीन से छोटा है ना अंश, सॉरी अंश बड़ा है तीन से, तो ये क्या हो जाएगा, अनुचित भिन्न हो जाएगा। तो ये हो गया उचित भिन्न, आपने समझ लीजिए लिया, अनुचित भिन्न समझ लिया आपने। अब आता है मिश्र भिन्न, तो जो ये इस फॉर्म में लिखा रहता है ना उसे मिश्र भिन्न कहते हैं। जैसे सात सही तीन बटा सात, इसे मिश्रित भिन्न कहते हैं। क्यों मिश्रित भिन्न कहते हैं कि सात पूरा पूरा है प्लस तीन बटा सात अलग से है, तो इसलिए इसे मिश्रित भिन्न कहते हैं। अब यहाँ पे मिश्रित भिन्न दिया हुआ है और क्या पूछ रहा है, अनुचित भिन्न पूछ रहा है। अनुचित मतलब इसके भिन्न का अंश और हर से बड़ा होगा ना, अंश जो है हर से क्या होगा, बड़ा होगा। अब देखिए करेंगे कैसे करेंगे, तो सात सही तीन बटा सात है, तो सात में सात से पहले मल्टीप्लाई करते हैं तो सात सात उनचास और तीन इसको जोड़ देते हैं तो कितना हो जाएगा, उनचास तीन बावन बटा में सात। अब देखिए हर से बड़ा है ना अंश, जब हर से बड़ा होगा अंश तो वो क्या होगा, अनुचित भिन्न होगा। अब नेक्स्ट आता है व्युत्क्रम भिन्न। जैसे मान लीजिए कि एक बटा दो दिया है और बोलेगा कि एक बटा दो का व्युत्क्रम भिन्न बताइए, तो एक बटा दो का व्युत्क्रम भिन्न क्या हो जाएगा, दो बटा एक हो जाएगा या दो लिख देंगे। ऐसे ही एक और बार समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि तीन बटा चार दिया हुआ है और बोलेगा व्युत्क्रम भिन्न बताइए, तो व्युत्क्रम भिन्न बताने के लिए इसी को जस्ट पलट देंगे तो क्या हो जाएगा, पलटने के बाद ये, ये पलटने के बाद हो जाएगा चार बटा तीन, इसका व्युत्क्रम भिन्न हो जाएगा। तो जस्ट उसको अंश को हर और हर को अंश बना देते हैं तो वो क्या हो जाता है, व्युत्क्रम भिन्न हो जाता है। देखिए यदि किसी भिन्न के अंश और हर को आपस में बदल दिया जाए तो प्राप्त नया भिन्न व्युत्क्रम भिन्न कहलाता है। आप लोग समझ गए होंगे। जैसे दो बटा पाँच है तो दो बटा पाँच का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, पाँच बटा दो हो जाएगा। तो अब देखिए आपको भिन्न से ऐसे कोई भी क्वेश्चन आएगा ना, उचित भिन्न में बदलिए, अनुचित भिन्न में बदलिए या व्युत्क्रम भिन्न में बदलिए या मिश्रित भिन्न में बदलिए, तो आप बदल लेंगे।
बिल्कुल अच्छा है। ऐसे ही मैं आप लोगों को पूरी क्लास कराऊंगा, जो भी जो डिटेल समझाना होगा, अभी आप लोगों को साइंस का भी क्वेश्चन आएगा तो उसे भी डिटेल से बताऊंगा, जैसे कि आप लोग वीडियो तक को बने रहिएगा। और पूरा playlist जितनी भी है वीडियो, जो कि निमी का जो क्वेश्चन पेपर है, मैं आप लोगों को इसी में इंक्लूड करके अच्छे से बना दिया हूँ कि आपको समझा पाऊँ। तो आप लोगों को वो पूरी वीडियो की playlist में लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग पूरी वीडियो को देख लीजिएगा। चलिए देखिए, दिया है सिक्स नंबर का क्वेश्चन, दिया है what is the H C F of अठारह बयालीस चौबीस। अठारह बयालीस चौबीस का एच सी एफ बताना है। एच सी एफ मतलब मसा बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, एच सी एफ को मसा बोलते हैं, यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। एक मिनट गाइज, मैं यहाँ पेन का कलर बदल लूँ क्योंकि ये भी रेड है, ये भी रेड है, आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा। तो मैं यहाँ कलर को ही चूज कर ले रहा हूँ, नीला कलर लूँ, नीला या ग्रीन, ग्रीन ग्रीन कलर में ले ले रहा हूँ ना। अब देखिए, अब समझ में आ रहा है ना। चलिए, दिया है कि आपको मसा बताना है, तो मसा के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले छोटा अंक लेंगे, यानी कि सबसे, सॉरी ये भी कलर आप लोगों को डिसकलर कर रहा है, मैं कलर कौन सा ले लूँ, नीला ले ले रहा हूँ। अब अब समझ में आएगा, अब बेस्ट है। देखिए सबसे पहले इन तीनों में सबसे छोटा क्या है, अट्ठारह है। अट्ठारह में जस्ट अट्ठारह से बड़े से क्या करके भाग देंगे, तो ये भाग विधि द्वारा मसा ज्ञात करना होता है। अब कितनी बार जाएगा, तो अठारह से चौबीस एक बार में जाएगा, अठारह अठारह एक अठारह हो जाएगा। अब चौबीस में से अठारह जाएगा, छः आ गया। अब छः से किस में भाग देंगे, अठारह में भाग देंगे, जिससे भाग दिया था, तो छः तिली अठारह, पूरा पूरा चला जाएगा, तो छः बचा। अभी इसमें देखिए अठारह और चौबीस दे दिया, अभी बयालीस बाकी है, तो छः से पूरा कट गया, तो फिर छः को रखेंगे ऐसे ही और बयालीस को डिवाइड करेंगे। डिवाइड करिए, कितनी बार जाएगा, छः साते बयालीस, बयालीस पूरा पूरा कट जाएगा, यानी कि यहाँ पे जो छः हो गया ना, यही आपका क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि मसा हो जाएगा। तो ये था भाग विधि द्वारा। तो भाग विधि द्वारा हमारा आंसर क्या हो गया, छः आ गया। दूसरी विधि वो भी होता है गुणनखंड विधि। तो गुणनखंड विधि में क्या करेंगे, जैसे अट्ठारह दिया है तो इसको गुणनखंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो गुणे तीन गुणे तीन, अट्ठारह का गुणनखंड हो गया। फिर बयालीस का गुणनखंड क्या हो जाएगा, तो बयालीस का गुणनखंड दो गुणे तीन, सॉरी मैं इसको मिटा रहा हूँ, सात तिलिके इक्कीस, हाँ तीन गुणे सात, ये बयालीस का गुणनखंड हो जाएगा। देखिए दो ते छः और छः सात बयालीस। चलिए बयालीस का गुणनखंड निकालिए आप लोग, चौबीस का निकाल लीजिए। तो चौबीस का गुणनखंड क्या होगा, तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन। अब देखिए इसमें जो सब में कॉमन होता है ना वही लेते हैं, जैसे दो और तीन यहाँ भी कॉमन है, दो तीन इसमें भी कॉमन है और दो तीन इसमें भी कॉमन है, तो उसी चीज़ को लेंगे जो तीनों में कॉमन हो। तो दो और तीन दोनों में कॉमन है, तो दो गुणे तीन इक्वल टू छः। तो दो विधियाँ होती हैं मसा ज्ञात करने के लिए एक भाग विधि जो मैं आपको पहले बता दिया, और ये कौन सा है, गुणनखंड विधि। तो दोनों विधि आप लोग सीख गए। और भी हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको क्लियर होता जाएगा। अभी साइंस का क्वेश्चन करेंगे तो और डिटेल से पढ़ेंगे गाइज। यदि आपने क्लास भी नहीं किया ना तो मैं पूरी गारंटी कहता हूँ कि आपको पूरा समझ में आ जाएगा। चलिए सातवें नंबर का क्वेश्चन देखिए, दिया है what is the LCM of twelve eighteen six thirty six. बारह अठारह छः छत्तीस का एलसीएम कितना होगा ये आपको बताना है। तो आपको पता है अभी आपने क्या सीखा, मसल निकालना सीखा है। अब इस वीडियो में अभी ये क्या सीखेंगे आप, लसा निकालना सीखेंगे। एलसीएम मतलब होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कि मस प, सॉरी लस प जिसे बोलते हैं। एचसीएफ को मसा बोलते हैं और एलसीएम को लसा बोलते हैं। अब आइए इसको कैसे निकालेंगे देखिए। तो देखिए ऐसा इसमें कौन से इसका गुणनखंड एक ऐसा ज्ञात करेंगे जो 12 से भी, 18 से भी और 6 से भी और 36 से भी डिवाइड हो जाए, उसी को एलसीएम कहते हैं। तो कैसे निकालेंगे चलिए देखिए। सबसे पहले ऐसी लाइन आप लोग बना लीजिएगा, ठीक है। बारह अठारह छः और छत्तीस। अब इसको आप लोग डिवाइड करिए, सबसे कम नंबर यानी कि दो से डिवाइड करना स्टार्ट करते हैं। तो दो छक्के बारह, ठीक है, दो नवा अठारह, दो तीन छः, दो एकने दो, दो अठारह, दो आठे सोलह। नेक्स्ट फिर ये अगर दो से जा रहा है तो दो से ले जाएंगे तो क्या हो कितनी बार जाएगा, दो तीन छः, नौ को ऐसे ही रखेंगे, तीन को भी ऐसे ही रखेंगे, दो चौके आठ, सॉरी दो नवा अठारह। अब तीन से सभी जाएगा तो तीन से करेंगे, तीन एकने तीन, तीन तिली के नौ, तीन एकने तीन, तीन तिली के नौ, फिर तीन से जाएगा तो तीन एकने तीन और तीन एकने तीन, सब जगह एक एक आ गया ना। तो अब इसका गुणनखंड निकालेंगे, दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन, क्या हो जाएगा, दो दूनी के चार, चार तीन बारह, बारह तिया छत्तीस। तो छत्तीस जो निकल कर आ रहा है देखिए दो, दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन, तो क्या हो जाएगा, दो दूनी के चार, चार तीन बारह, बारह तीन छत्तीस। छत्तीस जो है हमारा एलसीएम निकल कर आ गया लसप। लसा क्या होता है कि जो भी संख्याएं दी हुई हैं इन सबसे वो डिवाइड होनी चाहिए, उसी को लसा कहते हैं। यानी कि इसमें से इन सभी का ऐसा गुणनखंड हम लोग ज्ञात करते हैं जो कि सबसे डिवाइड हो। अब मसा क्या होता है कि ऐसा हम लोग छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करते हैं जो सबको डिवाइड करें। जैसे ऊपर आपने किया तो ऊपर हमने अभी बताया आपको मसा क्या होता है, ऐसी छोटी से छोटी संख्या जो सबको डिवाइड कर दे। तो छः निकल कर आया था, छः से अठारह, छः तिली अठारह, छः सात बयालीस, छः चौके चौबीस, छः छोटी संख्या है जो सबको डिवाइड कर रही है। लेकिन यहाँ पे जब छत्तीस आया एलसीएम में तो क्या कर रहा है, छत्तीस से सब जो संख्या दिया है ना ये छत्तीस को डिवाइड कर देगी। देखिए बारह तेईस छत्तीस, अठारह दूनी छत्तीस, छः छः के छत्तीस और छत्तीस एक छत्तीस, सब डिवाइड हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे, साइंस का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, इसको तो आप लोगों को याद रखना जरूरी है। दिया है how many millimetres are there in one inch, एक इंच में कितनी मिलीमीटर होती है। तो आपको ये बिल्कुल रट लीजिए, एक इंच में कितनी मिलीमीटर होती है, तो ये होता है बिल्कुल आपको ये क्वेश्चन रट लेना है ना। यहाँ पे मिलीमीटर में दिया है तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, पच्चीस दशमलव चार एम एम, ठीक है, मिलीमीटर में दिया है। अब कुछ यहाँ पे और भी टर्म हम आपको बता दे रहे हैं, कभी इंच में दिया रहेगा और सेंटीमीटर में पूछ लेगा, तो सेंटीमीटर में ये आंसर कितना होता है, अगर देखिए मिलीमीटर में दिया है तो पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर, अगर ये एक इंच में कितना सेंटीमीटर पूछता तो दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर होता है, याद रखिएगा। कभी-कभी अब आप लोगों को पता है ना, एक सेंटीमीटर में कितना एम एम होता है, दस एम एम होता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो जब एक सेंटीमीटर में दस एम एम तो दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर में दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, पच्चीस दशमलव चार आ जाएगा। देखिए जो भी वीडियो आप लोगों को कहीं समझ में नहीं आया ना तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता दीजिएगा, अगली वीडियो में हम आप लोगों को वो चीज़ क्लियर कर देंगे, तब आगे मैं पढ़ाऊँगा। अगर आपको यहाँ अभी तक जो भी पढ़ा है आप को लगेगा कि मैं कुछ आपको नहीं समझा पाया तो आप पहले वीडियो को पीछे करके देखिएगा, फिर कमेंट करिएगा सर फिर से समझा दीजिए, तो मैं जब अगला वीडियो लाऊंगा ना तो उसमें सबसे पहले उसी वीडियो को समझाने के बाद ही मैं आगे बढ़ूंगा। चलिए नाइन नंबर का क्वेश्चन देखिए, दिया है what denotes letter M in M K S system. M K S प्रणाली में एम अक्षर क्या दर्शाता है। सबसे पहले ये प्रणालियाँ क्या होती हैं ये समझेंगे। एम के एस प्रणाली, एफ पी एस प्रणाली होता है, ठीक है, तो ये सभी प्रणाली समझेंगे और इस क्वेश्चन को थोड़ी देर बाद करते हैं। सबसे पहले मैं आपको समझा दूं प्रणालियाँ क्या होती हैं। तो देखिए जब इंसान ने माप तौल करना स्टार्ट किया तो वो तरह तरह की प्रणालियाँ बनाने लगा, फुट पाउंड सेकेंड, ठीक है, सी जी एस पद्धति अपनाने लगा, एम के एस पद्धति, एफ पी एस पद्धति अपनाने लगा। तो ये क्या है, ये सभी माप तौल की इकाइयाँ हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, अभी मैं बताऊंगा मूल मात्रक। तो ये मूल मात्रकों से बना है, जैसे लंबाई के लिए मीटर को हम लोग डिनोट करते हैं, के से किलो को डिनोट करते हैं और एस से सेकेंड को डिनोट करते हैं। तो एम से मीटर, मीटर क्या नापता है, लंबाई को नापता है। के से किलो, किलो के को नापता है, द्रव्यमान को नापता है और सेकेंड समय को नापता है। तो यहाँ पूछ रहा है एम का अक्षर का क्या दर्शाएगा। तो अब देखिए आपको एग्जाम में एम का मतलब पूछ सकता है, के का मतलब पूछ सकता है, एस का मतलब पूछ सकता है। तो अभी मैं बताया एम, एम मीन्स होता है मास, या एम के एस पद्धति में मास, और सॉरी मास बोल रहा हूँ मैं, एम का मतलब यहाँ पे मीटर होगा, एम का मतलब मीटर, ये किसको दर्शाएगा, ये लेंथ को दिखाएगा यानी कि दूरी को दर्शाएगा। के, के मीन्स किलो, किलो किसको दर्शाएगा, द्रव्यमान को, और एस, एस मीन्स सेकेंड। तो आपका एग्जाम में कोई भी पूछ सकता है। यहाँ पे एम पूछा है, एम का मतलब क्या हो जाएगा, मीटर हो जाएगा, करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। चलिए कुछ अन्य पद्धतियाँ भी है, इसमें से भी आपको पूछ सकता है। आपके एग्जाम में अगर होता है तो एम के एस पद्धति पूछ सकता है, सी जी एस पूछ सकता है, एफ पी एस पूछ सकता है। जैसा कि एम का मतलब मैं मीटर बताया, के का मतलब किलोग्राम जो कि द्रव्यमान का मात्रक है, और एस का मतलब सेकेंड, ये समय का मात्रक। ऐसे ही एफ पी एस सिस्टम होता है यानी foot pound second, F, F means foot, ये भी किसका मात्रक है, दूरी का मात्रक है या लंबाई का मात्रक। पी, पी मीन्स पाउंड, ये किसका मात्रक है, द्रव्यमान का मात्रक है। एस, एस मीन्स सेकेंड, ठीक है। ऐसे ही सी जी एस पद्धति में दूरी का मात्रक यानी कि लंबाई का मात्रक सेंटीमीटर होता था। जी का मतलब ग्राम, सी जी एस पद्धति में जी का मतलब क्या होता है, ग्राम होता है जो कि द्रव्यमान का मात्रक होता है, और एस का मतलब सेकेंड मात्रक होता है। तो ये तीन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद कर लीजिएगा। आपका क्वेश्चन इसी में से कोई एक पूछ देगा, जैसे एम का पूछ दिया, सी जी एस में जी का मतलब पूछ देगा, तो आप पहले याद रखिएगा एफ पी एस हो चाहे एम के एस हो चाहे सी जी एस हो, जो पहला वाला है ना ये लेंथ यानी कि दूरी का मात्रक है, जी यानी कि ग्राम, दूसरा किलोमीटर सॉरी किलोग्राम, और पी से पाउंड, ये किसका मात्रक है, द्रव्यमान का मात्रक है, और सेकेंड सब में कॉमन है, ये किसका मात्रक है, समय का मात्रक है। अभी मैं देखिए इस वीडियो में आप लोग और क्लियर कर दूंगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो दिया है, दिया है what are the fundamental units, इनमें से मूल मात्रक इकाइयाँ कौन सी हैं, ठीक है। तो मूल मात्रक सबसे पहले जानेंगे, मूल मात्रक क्या होता है, व्युत्पन्न मात्रक क्या होता है, और मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं कुछ आपको मूल मात्रक बता देता देना चाहता हूँ, मूल मात्रक क्या होता है और कौन-कौन से मूल मात्रक होते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं, इस क्वेश्चन को अभी करेंगे जब आपको मैं समझा दूंगा। देखिए मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि आपको क्वेश्चन आपको बिल्कुल आता नहीं है वर्कशॉप कैलकुलेशन, और आपने क्लास भी नहीं किया है, तो मैं एकदम जीरो लेवल से उठा रहा हूँ क्वेश्चन के साथ कि आपका क्वेश्चन भी तैयार हो जाए, आपका एग्जाम का हंड्रेड परसेंट तैयारी भी हो जाए और आपको समझ भी आए। तो देखिए सबसे पहले समझेंगे यहाँ पे मूल मात्रक यानी कि फंडामेंटल यूनिट होता क्या है। तो मूल मात्रकों वे मात्रक होते हैं जो अन्य मात्रकों से स्वतंत्र होते हैं, यानी कि इनको अन्य मात्रकों की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे लेंथ यानी कि लंबाई, लंबाई के लिए हम लोग मीटर में नापते हैं, तो मीटर को तो अब हम लोग किलोमीटर में नहीं नाप सकते ना, सॉरी किलोग्राम में तो नाप नहीं सकते, मीटर को हम लोग मीटर में नापेंगे या किलोमीटर में नापेंगे। ये किसी अन्य मात्रकों पर निर्भर नहीं रहते हैं, ये खुद अपने आप में ही रहते हैं ना मूल मात्रक।
अर्थात उनको एक दूसरे अथवा आपस में बदला नहीं जा सकता। उदाहरण के लिए लंबाई, समय, द्रव्यमान के लिए क्रमशः मीटर, सेकेंड और किलोग्राम का ही प्रयोग करेंगे। अब कभी-कभी आपका डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है कि मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है, तो मूल मात्रकों की जो संख्या होती है वो सात याद रखिएगा। क्या क्या होती है, तो ये मूल मात्रक सबसे पहला देखेंगे लंबाई, भौतिक राशि लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, पदार्थ की मात्रा, ठीक है, और ज्योति तीव्रता। उसके साथ साथ में आप लोग को उसका सिंबल भी याद रखना चाहिए और वो किसमें नापते हैं, जैसे लंबाई मीटर में नापता है और उसका संकेत एम से दर्शाते हैं, द्रव्यमान किलोग्राम में नापता है और इसका संकेत क्या होता है, सिंबल केजी होता है। समय किसको नापता है, सेकेंड में नापते हैं और इसका जो सिंबल है एस से डिनोट करते हैं ना। फिर आगे देखिएगा ताप, ताप को सेकेंड में नापते हैं, सॉरी समय को सेकेंड में नापते हैं, ताप, ताप को केल्विन में नापते हैं, के इसका सिंबल है। विद्युत धारा का मात्रक जो है मूल मात्रक ये एम्पियर है, ये इसे कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। फिर आगे ज्योति तीव्रता कैंडिला सी डी से इसको संकेत दर्शाते हैं, पदार्थ की मात्रा मोल में, मोल में दर्शाते हैं एम ओ एल। अब देखिए मूल मात्रकों की संख्या आपको पता हो गया सात। अब चलिए क्वेश्चन को करेंगे तो आपको समझ में आएगा। देखिए दिया है what are the fundamental unit, इनमें से मूल मात्रक इकाई कौन सी है, तो मूल मात्रक जो किसी अन्य मात्रकों पर निर्भर नहीं होते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको और क्लियर कर दूंगा। अब पहला तो मूल मात्रक आपने समझ लिया, अब दूसरी भी एक मात्रक होता है व्युत्पन्न मात्रक, व्युत्पन्न मात्रक, ठीक है। व्युत्पन्न मात्रक क्या होगा, तो ये मूल मात्रकों पर निर्भर होती है व्युत्पन्न मात्रक। चलिए इसमें से आप लोग मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक समझाते हैं। लम, लेंथ यानी कि लंबाई, लंबाई क्या है, मूल मात्रक है, लेकिन मास, मास मीन्स द्रव्यमान, ये भी मूल मात्रक है। लेकिन वॉल्यूम, वॉल्यूम मतलब आयतन, आयतन जैसे कि कोई भी चीज़ है, जैसे मान लीजिए कि आपको पता है ना कि क्यूब, कोई क्यूब है, उसको, उसका आयतन कैसे क्या होता है, तो ए क्यू होता है। ए क्यू यानी कि लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, और सबको मीटर में नापेंगे, मीटर, ये भी मीटर, ये भी मीटर, तीनों को मिला के मीटर क्यूब बन जाता है। तो यही क्या होती है, व्युत्पन्न मात्रक होता है। लेकिन मीटर क्यूब हमारा ये मूल मात्रक नहीं है, ये व्युत्पन्न मात्रक में चला जाएगा। मूल मात्रक क्या होता है, अगर सिर्फ मीटर रहता तो ये मूल मात्रक होता, तो हमारा पहला ऑप्शन भी नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, लंबाई, द्रव्यमान और समय, ये है मूल मात्रक। क्योंकि देखिए लंबाई को किस में नापेंगे हम लोग, मीटर में नापेंगे। मास यानी कि द्रव्यमान को किस में नापेंगे, तो द्रव्यमान को किलोग्राम में और टाइम को सेकेंड में। तो ये तीनों मूल मात्रक हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए ये मूल मात्रक तो है, ये भी मूल मात्रक है, लेकिन एरिया, एरिया के लिए जैसे मान लीजिए कि कोई आयत ही है, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। तो लंबाई में मीटर भी होगा और चौड़ाई भी मीटर में होगा, लेकिन इसका मात्रक क्या हो जाएगा क्षेत्रफल का, तो मीटर स्क्वायर। जब मीटर स्क्वायर हो गया तो ये मूल मात्रक नहीं होगा, ये व्युत्पन्न मात्रक चला जाएगा। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को मूल मात्रक भी अच्छे से समझ में आ गया, व्युत्पन्न मात्रक भी समझ में आ गया। अब इससे अगर क्वेश्चन आपका आएगा तो कोई भी मिस नहीं करेंगे। तो मैं इतना ही वीडियो में रखना चाहता हूँ, दस ही आगे का वीडियो में हम लोग ग्यारह से करेंगे, क्योंकि वीडियो देखिए ज़्यादा लंबा भी हो जाएगा तो आप लोग ज़्यादा समझ नहीं पाएंगे। तो ज़्यादा मैं नहीं करूँगा, आप लोगों को टोटल ढाई सौ क्वेश्चन समझाऊंगा जो कि आपके फर्स्ट ईयर एग्जाम के लिए बिल्कुल इससे इससे अलग कुछ भी नहीं आने वाला है। और आपको इतना कंसेप्ट के क्लियर करवा के पढ़ा दूंगा कि आप लोग क्लास भी नहीं किए होंगे ना तो आपको ऐसा महसूस नहीं होगा कि आपने क्लास नहीं किया है या आपने एग्ज़ाम के लिए तैयारी आपको नहीं है क्लास नहीं करने की वजह से। आप तैयारी कर सकते हैं मेरे चैनल के द्वारा। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले कि आने वाली आगे वर्कशॉप कैलकुलेशन की, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की या अन्य आपके ट्रेड की तैयारी हो पाए अच्छे से। ठीक है, पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा या आप success career dot co dot in भी विजिट कर सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ और एक ग्रुप में जो आपका ग्रुप होगा ITI का, उसमें ये वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा कि आपके दोस्तों को भी हेल्प मिल पाए। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।